नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल देवजी के ट्रिक में तो दोस्तों हम लोग यहां पर हमेशा की तरह हिंदी का फूल टेस्ट लगाएंगे जहां पर आपके 50 प्रस्ण होंगे और आज की इस वीडियो में हम लोगों को NCRT बेस आपका जो पैटन बदल सकता है या संभावना है कि आपका जो पेपर टप हो सकता है उसके अमसास से आपका टेस्ट पेपर मनाया गया है तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और जो परिवर्तन आपका आ सकता है कि उस प्रकार से आ सकता है यह भी आपको आज की वीडि से बना है भासा सब्द संस्कत के किस धात से बना है यह बना है आपके अपसन रहेट आप कसी होजेगा भास धातु से कि निम्न में से कौन सा भाव आप आपसे पूच रहा है, और भाव आपसे आपका डिख रहा होगा, अब तक आप लोगों ने देख लिया होगा, जो आपसा राट का C है आपका बच्चपन, बच्चपन क्या है आपकी भाव आप आपकी संग्या है, ठीक है न कि पूराने प्रियोग किस वाकि में हुआ है निजवाचक आपसे पूछ रहा है जो अपने स्वता के लिए है तो निजवाचक सरुनाम का जो प्रियोग हुआ है किस वाकि में हुआ है यहाँ पर आपकी चार आपसन है और राइट अंसर आपको जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी नंबर आप भला तो जग भला आप भला तो जग भला इसमें आपका निजवाचक है यह आप अपने स्वता के लिए प्रियोग है मतलब बोल यहां पर आपका दिया है निज वाजक और आपका ए नमबर में दिया है वो दिए तिया है तो कि यह वह एक निश्ची होती है समझ गें दोनों का आर्थ चलिए नेश्ज वाज उसन आप से कह right है तो पहसा कि क्या होगा तो झाल किटने घ्रेश..? हो जाएगा क्या हो जाएगा सै और चूल चै Bobby to यहां पर कहारा है बोट काल के कितने बह hesitation होते हैं हमने फॉसे परकार के च्छै यहां पर चैनल का से आपके त्याइसे रहीं होते हैं घुळस परकार से चनल आपसे आपर कह रहा है कभी सब्द का इस्त्रे लिंग सब्द क्या है सब को पता होगा आपसन आपका सेवन बिल्कुल सब बिल्कुल सई है और कम से कम एक सो 28 वीडियो में यह जो प्रस्ट मिला है कम से कम आपकी 110 वीडियो में यह प्रस्ट आपको जरूर मिला है ठीक है ना यह नमबर तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है सेवर नमबर की कौन सा सही है इस तरी लिंग जो सम्द है कभी का इस तरी लिंग क्या हो अपा दान काराय की विवक्ती क्या हो जाएगा तो से अलग होना штष का अलग होने कर्फलकिया कि अलग होने के अर्थ में होता है ये सब्लब होता है दित्व 9 संदी विछ्षेह के लिएगा तो देखो हमने एक आयादी संदी बताया था और बताया था आयादी संदी की ट्रिक भी बताया था कि आपका जो भी वर्ड होगा तीन अच्छरों से ज़्यादा नहीं होगा और किसी प्रकार की मात्राई भी नहीं होगी ठीक है ना तो नार्मल मात्रा आपकी होती जो आपके की मात्रा आपको नहीं होगी जो कि आपको नहीं दिख रहा है इस प्रकार से जो आपका option right है वह आपका कौन हो जाएगा इसे हम बिच्छे दगर करेंगे तो बजने बनेगा पोधन अन क्या बनेगा पोधन अन अर्थाद पावन हो जाएगा अपसराइट अपका यापर सी हो जाएगा जो कि आयादी संदी है ठीक है नेस कर आपसे यहां पर कि यथा सक्ती सब्द में कौन सा समास है यथा सक्ती सब्द में कौन सा समास है तो एक और उदार होनता है प्रति दि यथा सक्ति मतलब सक्ति से भरपूर तो यहां पर यथा सब्द जो है यही आपका प्रधान है और यही आपका कह सकते हैं इसी की कारण यह अर्थ चिंज हुआ इस कारण से जो आपका समास होता है वापको होता है अब बहुत समास जिसमें से पहला पत क्या होता है प्रधान हो जै संकर्प साथ, ठीक है, जै संकर्प साथ आपके छायावादी कवी हैं, अब यहाँ पर कोश्चन जो आपको मिलेंगे, वो आपके काफी अच्छे कोश्चन है, चलिए कहरा आपसे 12 नंबर, कि कविता में मुक्तक छंद का प्रियोग किसने आरम किया था, तो मुक्तक छंद साथ की का विभासा कौनसी है, जै संकर्प साथ की का विभासा कौनसी है, तो इनकी जो भासा है, वो आपकी खड़ी बोली हिंदी, और राइट आपका डियो हो जाएगा, खड़ी बोली हिंदी, नेस कोशन आपके आचुके हैं, और संभावता हैं कि जो भी आपका हिंदी क पैटर्ण चेंज होने होगा या परिवर्तन आएगा वो इसी प्रकास से आ सकता है आपकी हिंदी साहित के अनुसार यहां पर कहरें आपसे मधुर मधुर मेरे दीपक जल में कौन सा भाव अब्यक्त हुआ है तो आपको कई प्रकार की कहानी आपको अगर आपने NCRT बुक के माध्यम से अगर हिंदी आप पढ़िये या NCRT के माध्यम वाली आपने यह माध्यम पढ़ा है तब आपको कहानी वापर देखने को मिलते है क्लास 10 में आपको यह कहानी दी गई है ठीक है तो आपको यह जो कहानी है यह महादिवी वर्मा की है ठीक है यह भाव ब्यक्त होता है वह वी रहस का होता है ठीके है आप नेट में डाल के देखे에 आपको सभी कहानियों में आनन्द आएगा तो बीरा और रहस के यां पर आपके बारे मताया गया ठीके बहुत ही अच्छे से बताया गया है ठीके और इसकर आप से हिमाद्रि तुंग स्तरंग से क्या है हिमाद्रि तुंग स्तरंग से क्या है ये भी आपके लिए नया कोशन है ठीक है न और ये जै संकप साथ का एक हिंदी कविता द्वारा एक राष्टी गीत या कह सकते है प्रयाण गीत है ठीक है आपका C है यहाँ पर हिमाद्री संग त्रुंग यह एक राष्टी गीत यह हम लोकर सकते हैं प्राण गीत है जो कि आपकी किस के दोरा जे संकप साथ के दोरा रचित किया गया है तो अपसन रेट आपका C हो जाएगा नेश कराब से उसा कविता में किसका सब्द चित्र है उसा कविता में किसका सब्द चित्र है तो आपके उसा कविता तो बात यह आती कि उसा कविता तो उसा कविता जो आपकी है यह आपकी समसेर बहादुर संकी कविता है ठीक है ना और इसमें जो चित्रन किया है वो प्रकत ब्रकति का चित्रन किया गयाए, जैसे करमाली जी क Chemistry होता है, तो उस समयिल प्रकति का वर्डन होता है और जैसे दुपार होती है, तूसमें व्रकति का वर्डनarme किया गया है, तो और यह क्या विता है, signiser Behader Sings, घूना भी होगा नेस्ट कोश्चन का आते ह Broken नमर आपके यहां पर 17 है कि जी आ कुछूर मैं गीत भेंचता हूं किस कुषी कि पंक्ति है। और ये जो आपकी पंक्ती है ये है आपकी भावानी प्रसाद मिस्र की है ठीके ये जो पंक्ती है भावानी प्रसाद मिस्र की है और ये नहीं कहरा है कभिता किस पंक्ती की है तो कभिता जो पंक्ती दी गही है गीत फरोस की है ठीके गीत फरोस की कम पंक्ती है ये वाली और इ यह जो आपकी रचीत है आपके भवानिप साथ मिस्र के द्वारा रचीत है समझ में आ रहा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक भी करिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके पहले जितने भी वीडियो बनाए है तो आप वीडियो देख हिंदी बिलकुल कंपलीट हो जाएगी चलिए ने सकराव से जनतंतर का जनम किसक रचना है ठीक है तो यह क्लिक सक रहे त्य आप efter कि ललीजिक हो जाए आपका मितला रामधारी सिंक ना करकि आपकी यह रचना है जनतंतर का जनव आप आपका सी हो जाईगा नेस कराब से किन्यमन में से कौन आंचली कथाकार हैं आंचली कथाकार जो आपने एक कहानी सुनाओगा मैला आचल मैला आचल का ही एक फ्लाख है और यह जो आपकी पुष्टक जो मैला आचल लिखा है वो किसे ने लिखा था फड़िस्वर नात रेड़ू ठीक है तो आपकी आंचली कधाकार कौन है तो आपसे फड़ी सो नात रेड़ होए आपसे लाइट आपका डी हो जाएगा नेस कोचन आपसे यहाँ पर कह रहा है अलगू चौधरी और जुम्मन सेख किस कहानी के पात रहें तो यह जो आपके पात्रें किस के हैं अगर आपने कहानी देखी होगी या क्लास फाइब में आपकी पंच परमेश्वर की कहानी आपकी बताई गई है तो यह आपकी दी गई है पंच परमेश्वर की है ठीक है अलगु चौदरी और जुम्मन सिख किस कहानी के पात्र है तो आपके पंच परमेश्वर की है तो इसका आप से रैट आप का यहाँ पर यह हो जाएगा पंच परमेश्वर नेश कर आप से सरकार मौज बहार की एक घड़ी एक लंबे दुख पूर्ण जीवन से अच्छी है किस कहानी के पात्र का कथन है ठीक है तो यह है आपके मधुआ किसका है मधुआ और यह आपके जैसंकर्प साथ की द्वारा आपकी रचीत है ठीक है मधुआ और नेश कोर्श नमर आपके यहां पर 22 नमर आप से कह रहा है आपसे किन्यम्न में कौन सी कहानी चरित्र प्रधान है कौन सी कहानी चरित्र प्रधान है तो यह आपकी चरित्र प्रधान कहानी है आपको जो हो जाएगा यहां पर 22 का भी हो जाएगा सुभान खान से आपको खान से पता होगा कि एक प्रकार की ये मुस्लिम कहानी है ठीक है और इसमें से एक छोटा बच्चा होता है और एक बुड़े बुजुर्ग होते हैं तो इसमें से जो बच्चा होता है वो क्या करता है अपने बुड़े बुजुर्ग से पूचता है कि अल्ला कहा है या भगवान कहा है तो वो ज जबाब देते हैं कि पष्चिम की तरब से हमारे अल्ला का प्रिवे says भारत में उद्धारथ में ति methि पिफ खॉआ है यह मतलब कहानी आपके सुभान खा किये समाज में आ रहा है ना अगर आपको समाज में आ रहा है और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाएगे नेस कर आप से दिल्ली में एक मौत किस कहानी कार की रचना है दिल्ली में एक मौत किस कहानी की रचना है तुइ कहानी कारी के रचना है किसकी Option right आपको हो जाएगा Option C कमलेश्वर की कहानी है ठीक है कमलेश्वर की कहानी है दिल्ली में एक मौत Next question आप से यहाँ पर कह रहा है कि भारत विभाजन और संप्रदाईकता की घटनाओं से सम्मंदित आपकी कौन सी कहानी है ये कहानी देख सकते हैं कि आपके सुभान खा तो देखा था ये तो हो नहीं सकती मदवा भी नहीं सकती है तो यहाँ पर जो आप्शन राइट आप का है वो D हो जगा मलवे का मालिक और ये कहानीकार जो लिखे हैं वो आपके मोहर राकेश ने लिखा है ठीक है कि इसने मोहर राकेश ने लिखा है भारत विभाजन संप्रदाईकता की घटना ठीक है और इसके जो कह सकते हैं इनके घटनाओं से सम्मंदित कहानी है वो आपके मलवे का मालिक है ठीक है भारत गजाधरबाबु को ठीक किसकी गजाधरबाबु का वइरन किया गया या कहा किसके जिक्र किया गया गया थ vainc है किसकी इसे कहानी तो दोन plagम समझ में आ गया चलिए निश Krimac वाला सब्द कौनसा है हमने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जो सुसुप्त होता है वो किस प्रकास से होता है सही किस प्रकास से लिखते हैं तो सही लिखते हैं हम लोग सुसुप्ती आप्शन रेट आपका D हो जाएगा निश्कर आपसे सुद्ध सब्द योग से कौन से सब्द बनेगा उद्धन हार तो कौन से बनेगा आपका ये बनेगा उद्धार बनेगा ठीक हो जाएगा द्रगंचल का सही संदिवी छेद है द्रगंचल जो कि आपकी बिंजन संदी की रूल की अंसार का का परिवर्तन आपके गा में होता है वही परिवर्तन से कौन सा सब्द इस्त्रेलिंग है कौन सा सब्द इस्त्रेलिंग है तो यहाँ पर आपको जी किसी चीज पर प्रश्ण किया जाए जैसे माली जी पानी पानी कैसी है कभी बोलते हैं नहीं बोलते हैं ना बोलते हैं पानी कैसा है तो कैसा सब्द क्या प्रतीत कर रहा है पूर्लिंग कर रहा है ठीक है चाता कैसा है कैसी तो नहीं बोलते हैं इस प्रकार से भगत कैसी है नहीं बोलते हैं भगत कैसा है चंचु कैसा है इस प्रकार से मंत्री यह आपका सिधे सिधा दे दिया गया है समझ में आ रहा होगा चली निश्ट कोशन आप से कह रहा है कि 31 से 35 तक प्रस्ण में एक वाक या पदवन दिया गया है जिसके लिए लिखे गए और गया है अधगए और अगर वर्षका हो तुसे या कैसे में बहुत ही खम होती है उसे बलते है अनावर्ष की बोलते हैं दुनों बात समझ में आ रही है ना अनावरिष्ट क्या होती है अति मतलब जादा हो गया ठीके और अना मतलब कम हो गया समझ गया तो अवस्यक्तर से अधिक बारिस होती है उसे अतिवरिष्ट बोलते है और अवस्यक्तर से कम बारिस होती है तो आपकी अनावरिष्ट बोलते दोनों बात समझी में आई चलिए निसकर आपसे जो वस्तु खाने योग हो जो वस्तु खाने योग होती है उसे यहापर देखो चार आपसन कन्फूज के लिए दिया है भोजन अन्ने खाद अखाद दे तो जो वस्तु खाने योग होती है उसे हम लोग खाद दे बोलते हैं क जो कवी तच्छन या तुरंग कविता कर सकी उसे क्या बोलते हैं तो उसकवी को आशु कवी बोलते हैं क्या बोलते हैं नेश कराप से आकास में विच्रण करने वाला जो आकास में विच्रण करता है उसे क्या बोलते हैं वही तो उसे हम लोग बोलते हैं आकास मतलब नवचर option right आपका D हो जाएगा next कर आपसे यहाँ पर कि प्रस्ण संख्या 36 से 38 तक निम्लिकित प्रत्यक प्रस्ण के उत्रों में से सही उत्र का चैन करना है कर आपसे काहे री नालनी तू कुमलानी किस कवी ने लिखा है काहे री नालनी तू कुहलानी यह किस कवी ने लिखा है ती जो आपकी पंक्ती है यह आपकी लिखे है कवीरदास ने ठीके कवीरदास ने लिखा है option right आपका C हो जाएगा कवीरदास ठीके next question आपसे कह रहा है आपसे गवन के रचनाकार गवन के रचनाकार आप लोग जानते हैं प्रेमचंद की आपकी है मुलसी प्रेमचंद की गोदान गवन सेवाद सदन निर्मला ठीके इस प्रकार से तो आपके गवन किसके है मुलसी प्रेमचंद ने इसकर आपसे उसने कहा था क्या है हमने कई बार इसको आपको बताया है कि उसने कहा था ये आपकी एक कहानी है जो की चंद धर सर्मा गुलेरी की है ठीक है उसने कहा था किसके है चंद धर सर्मा गुलेरी की है और ये जो आपकी कहानी है वो आपकी 1960 हिस्वी में ड्रामा फिल्मे के नाम से रिलीज हुई थी ठीक है आप देख सकते हैं उसने कहा था आप डाली आपको आ जाएगा 1960 में ड्रामा फिल्म आपकी है जो कि आपके रिलीज होई थी ठीक है यह अपकी कहानी है ठीक है क्या है आपकी कहानी है जो आपके चंद्धर सर्मा गुलेडी ने लिखी है नेस कोशन आपसे यहां पर कह रहा है कि प्रेशन संख्या 49 से 45 तक निम् liquidity प्रत्यक प्रस्ण में दिये गए चारवी कल्पों में से प्रत्यक प्रस्ण के उपर निर्दिष्ट के समास वाले सब्द आपको दिए हैं यहां पर आपको समास आपको बताना है ठीक है क्या बताना नील कमल तक यहां पर देखो नील सब्दा क क्या दिया भी शेस्ट मिनरी कमल आपका भी सेश कह अीश है और शुकर भी सेश भी सेशन होता है और तुल्लाम वांची होता है वह आपका करमदारे समाश होता है और अपस्अरेक्षanu अच्छे से में डिस्क्राइब कर सकेंगे तो पचीस मिनिट के वीडियो कम से कम 25-30 के बीच में तो 50 प्रसुनम सरलू कर सकते हैं ने इसके आप से बावबरी समास बताइए बावबरी समास देख लिए किसमें हैं तो बावबरी समास का मतलब यह होता है ना ही प्रथम पत प् आपका यहां पर भी हो जाएगा नेशकर आप से द्वंद समास आप से पुछा है यहां पर चार आपके दिये हैं आपका नील कंठ दिया है खरा खोटा भी दिया है चरण कमल भी दिया है और नर्सिम दिया है तो यहां पर देखिए नील कमल तो आपका तो आपने देख लि है लेकिन इसका आर्थ भी आपको पता ऊए यह लिख सकते हैひ, इस चिन का यह तो और, और खारा या खोटा है, खारा और खारा और खोटा, यह कह팁ते है। तो इस प्रकास से आपका था, टोलसे ह। ये पत्रदान होना चाहिए अच्छा भी आपका क्या है कर्मधार है इस प्रकास से राइट अंसर आपका जो हो जाएगा वो आपका भी हो जाएगा खारा खोटा में आपका द्वंद समास है ठीक है निस कोचना आप से कह रहा है तत्पुरुष समास और तत्पुरुष समास जो हो जाएगा तत्पुरुष समास मे तो यहां पर गंगा का जल, एक सम्मंद रूपी आपका है, और जो आपकी ततपुरुष में होता है, तो option right आपका ए हो जाएगा, गंगा जल में ततपुरुष समास है, निस किर आप से 43 नमबर, दिकु समास, और दिकु समास क्या होता है, दिकु समास जो पहचान होती हुआ आपकी संख्यावाची होती ही यहँआ पर आपका दुप believer जो हो जाएगा वह आपका हो जाए गलाद रहे नock का समाहार है तो अर्था यहां पर होने जाएगा डू जाना की हो जाएगा और kसलीज़ गलती कर सकते हैं इस प्रस्व में टोपी उचालना का पहले दिया है जीत की घुसी में टोपी को उचाल कर फेंक देना बहुत ही बच्ची दिमाग लगाएंगे यही कि भीया मैच खेल ले थे और जीत गए और टोपी उचाल दे यह बात नहीं है ठीक है टोपी उचालना अंबहोता है किस प्रकार कर आशकते हैं यहां पर दिया गया है निवेधन अब देखे लिए निवेधन हम लोग किस से करते हैं निवेधन js 음ka यूज कहएं पर करते हैं 4 आफशन है किर्ण और रफसे किसी बात पर सैमत होनी कि प्रारत्न क्या निवेधन को कहेंगे नहीं कह ठीके ना दूसरा है अपनी बात को विनम्बता पूर्वत कहना तो बात विल्कुल सही है कि किसी से अगर अपनी बात को विनम्बता पूर्वत कहनी है वहाँ पर निवीधन किया जाता है ठीके ना यहाँ पर देखो सी दिया है सिस्टा पूर्वत धंग से कहना यह भी गलत हो सर किसी पत के लिए कथन द्वारा प्रश्ट दिये भी गलत हो जाए अपसर राइट आपका B हो जाएगा ठीके चलिए नेस कोशन आप बताईए 47 नमबर आपको दिया है इर्षा और इर्षा का मतलब क्या होता है भई देख लीजे इर्षा और जो इर्षा है इर्षा का जो आ अर्षा लेकिन वो सुद्ध नहीं होता है सुद्ध क्या होता है दूसरे की उन्नति को सहन ना कर सकना वह इस्षा होती ठीके चलिए 48 नमर आप से यहाप पूछ लिया है इच्छा देख लीजे इच्छा बिल्कुल से सिंपल है लेकिन इच्छा होती क्या है पहले आप से कह किसी वस्त को चाहना बिल्कुल वास सही है किसी वस्त को चाहना ही आपकी इच्छा होती है ठीक है ना यहाँ पर अधर आपके सभी आपसन गलत है राइट अंसर आपका यहाँ पर विव हो जाएगा किसी वस्त को चाहना ओके चलिए उन्चास नमर आपसे कह रहा है प्रडाम और प्रडाम भाई किससे करते हैं या कैसे करते हैं यहाँ पर दिया है नमस्ते क्या नमस्ते बोलेंगे नहीं बोलेंगे न सम्मानी व्यक्ति को हाँ जोड़ना अपनों से बड़े को अभ्यादन करना समान अवस्था वालों को स्वागत करना तो भाई 49 नमबर हमने आपको ब प्रती बोलते हैं आपको दिया है आत्मीता रखने वाला साथ रहने वाला सवन में समवयस्क या मित्रता रखने वाला या सुंदर हर्दय या बेवहार वाला तो जो सुर्दय बोला जाता है वो आपको किसके लिए मित्रता रखने वाले के बोलते हैं ठीक है तो आपको पचा आपके प्रेक्टिस सिट में कहीं न कई सभी वीडियो में आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा तो आप लोग डेली के डेली एक टेस्ट लगाते जाएए और जो आपको मतलब सिल्फ हिस्टिडी वह भी करते जाएए ठीके ना जो भी पॉइंट आपको वीक हो उसको नेट अउन शgil सिस्ट्गपिवेली वी जाएए और जो रही ओॉण और एको बिल्योग के लुष मु To G MR